नमस्कार, बाल क्यों झड़ता है? तो क्या आप भी बाल झड़ने की समस्या से है परेशान? तो आइए समझते हैं हमारा बाल क्यों झड़ता है। बाल झड़ने की वजह तो जानेंगे ही, साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि हमारा बाल झड़ रहा है उसको कैसे रोका जा सकता है। इस वीडियो को लास्ट में हम इसके बारे में भी बात करेंगे और आपको बताएंगे कि आपका बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहा है तो उसको कैसे रोका जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमारा बाल क्यों झड़ते हैं। भाई क्या रीजन है हम लोगों का बाल झड़ने का? अभी तो बहुत कम एज हुआ है और इसी एज में बाल झड़ना शुरू हो जाता है। तो सबसे पहले हम लोगों को समझना जरूरी है कि आखिर हम लोगों का बाल क्यों झड़ता है। तो देखिए, यदि आप किसी चीज़ से परेशान हैं, बहुत ज़्यादा तनाव में रह रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन में रह रहे हैं, या आप जिस जगह पर रहते हैं वहाँ की हवा प्रदूषित है, या वहाँ के पानी भी वहाँ अच्छा नहीं है, आपका पानी वहाँ का सूट नहीं कर रहा है। जैसे कि आप पहले कहीं और रहते थे, अब कहीं और शिफ्ट हो गए हैं, तो वहाँ के पानी की वजह से भी बाल झड़ते हैं। ऐसे हम आपको बहुत से रीजन बताएंगे बाल झड़ने का, आप इस वीडियो में बने रहिए। या तो आप खराब लाइफ स्टाइल वाला ज़िंदगी जी रहे हैं। खराब लाइफ स्टाइल का मतलब है कि टाइम से भोजन नहीं करते हैं, मॉर्निंग में एक्सरसाइज नहीं करते हैं, सुबह देर तक सोते हैं, या तो आप बहुत ज़्यादा बीमार रहते हो, बीमारी की वजह से दवाइयाँ भी खा रहे होंगे, तो दवाई के साइड इफेक्ट से भी बाल झड़ सकते हैं। हालांकि जब दवाइयाँ बंद करते हैं तो बाल पुनः हम लोगों का आ जाता है। या तो आप अपने खान पान में दिक्कत कर रहे हैं, आप अच्छा से प्रोटीन डाइट नहीं खा रहे हैं, न्यूट्रिशन वाला डाइट नहीं खा रहे हैं, या तो आपके बाल में डेंड्रफ होंगे बहुत भारी मात्रा में, आप प्रतिदिन नहीं नहाते होंगे, तो इसी की वजह से हो सकता है आपके बालों में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ हो, तो डेंड्रफ की वजह से भी आपका बाल झड़ सकता है। सबसे ज़्यादा बाल झड़ने का रीजन है गलत खान पान। आप लोग वो वाला खाना कभी खाते ही नहीं जिसमें vitamin E, vitamin C, omega three fatty acid, biotin, folate, zinc, ये सब चीज़ जिसमें पाया जाता हो, आप लोग वो वाला भोजन तो करते ही नहीं है जिसमें प्रोटीन, एनर्जी, ये सब चीज़ें मिले। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट की चीज़ें खाते हैं, ऑयली चीज़ खाते हैं, तेल मसाले वाली चीज़ खाते हैं। तो देखिए वो सब क्या करता है, जब हमारे पेट में जाता है ना तो हम लोग पेट में पच नहीं पाता है और हम लोग का Digestive System भी खराब होता है। Digestive System होने की वजह से पेट खराब रहता है, हमेशा हमेशा पेट में गैस बनता रहता है, ठीक है। तो इस सब चीज़ों से आप परेशान रहते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि हम लोग का बाल है ना, इस बाल का जो जड़ होता है वो पेट से शुरू होता है। आपका पेट हमेशा खराब रहता है तो आपका बाल एकदम झड़ना हंड्रेड परसेंट तय है। तो आपको स्वस्थ रखना है तो पहले अपने पेट को सही रखना पड़ेगा। अब हम इसके बारे में भी बात करेंगे कि हम पेट को कैसे अभी अपना स्वस्थ रखेंगे, कैसे क्या करेंगे, और जिन लोगों का बाल झड़ भी रहा है मैं उनके बारे में भी अभी बात करूंगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज, यदि आपके परिवार में आपकी पीढ़ी दर पीढ़ी में किसी के भी बाल झड़ने की समस्या आ रही है खानदानी, तो जाहिर सी बात है आपको भी हो सकती है। जरूरी नहीं है, बट ऐसा ज्यादातर देखा गया है यदि आपके पूर्वजों में किसी को बाल झड़ने की बहुत ज्यादा समस्या है, ये रोग है, कोई भी चीज हो जैसे कि बीपी शुगर वगैरह भी होता है, तो एक जीन परिवर्तन होने की वजह से वो होता रहता है परिवार में, ठीक है। यदि आपके परिवार में खानदानी बाल झड़ने की समस्या आ रही है, इसको बोलते हैं एंड्रोजेनिक एलोपेसिया कहा जाता है। और भी कारण है, जैसे जैसे आपका उम्र बढ़ता जाता है, जैसे जैसे आप बड़े हो जाते हैं, वैसे वैसे आपका हार्मोन भी बदलता रहता है, तो इसके भी कारण से बाल झड़ सकते हैं। ये तो नेचुरली है, इससे कोई रोक नहीं सकता। हार्मोन में बदलाव के कारण भी बाल बहुत तेजी से झड़ता है। स्पेशल महिलाओं में बच्चे को जन्म देने के बाद एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल बहुत ही ज्यादा गिर गिर जाता है, जिसके कारण उन लोगों में देखने को मिलता है कि बाल बहुत तेजी से झड़ने लगता है। एक चीज और, यदि हम लोगों के शरीर में विटामिन ए की मात्रा बहुत ज्यादा हो जाता है तब पर भी बाल झड़ सकते हैं। अभी तक हम बात कर रहे थे बाल झड़ने के कारण के बारे में, अब जानेंगे बाल झड़ने की समस्या को कैसे ठीक करें। तो देखिए, बाल झड़ने की समस्या को रोकने के लिए कई तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका घरेलू उपाय हो सकता है, जिसमें हरी सब्जियां, ताजे फल, मछली, अंडे भी खा सकते हैं, क्योंकि इन सब चीजों में भरपूर मात्रा में protein, vitamin, omega three fatty acid, biotin, folate, zinc होते हैं, जो हमारे इम्यून पावर को भी बढ़ाते हैं और हमारे झड़ते बाल को भी रोकने में सहायता करते हैं। अब मेडिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो स्पेशलिस्ट डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाने पर डॉक्टर बाल का निदान करता है और आपके शरीर और रोग के अनुसार कुछ दवाइयां चलाता है, जैसे माइनोक्सोडिल, फिनास्टेराइड, कोर्टिसोन, स्पाइरोनोलैक्टोन और ड्यूटास्टेराइड लेने की सलाह दे सकता है। अगर तब भी बाल झड़ना बंद नहीं होता है तो डॉक्टर द्वारा laser hair treatment, hair transplant, stem cell therapy जैसी सर्जिकल जैसी प्रक्रिया को कराने का सलाह देता है। लेकिन इन सब में बहुत ज्यादा खर्चा होता है, इसलिए सभी लोग इस प्रक्रिया को अफोर्ड नहीं कर सकते। अब हम बात कर लेते हैं कुछ घरेलू उपाय के बारे में, कुछ देसी दवाइयाँ, जैसे कि आप प्याज के रस, प्याज के रस अगर आप बालों में लगाते हैं और नींबू भी लगाते हैं बालों में, तो माने बालों का मतलब है कि बालों के जड़ में, तो आपका बाल बहुत ज़्यादा मजबूत होंगे और इससे भी देखिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिट, बहुत ज़्यादा फायदा होता है हम लोगों को। जैसे भी आप लोग गाँव देहात में देखे होंगे कि लोग प्याज के रस लगाने का सलाह देते हैं, नींबू के रस बाल में लगाने का सलाह देते हैं, इससे हम लोग का बाल बहुत तेजी से मजबूत होता है और जो भी हमारे बाल में डेंड्रफ वगैरह होते हैं, जो भी बैक्टीरिया होते हैं जो हमारे बाल को खत्म करते हैं, नष्ट करते हैं, वो सब मर जाते हैं। तो हम लोग का बाल जैसे कि ऐसे हमेशा देखिए जो भी ग्रोथिंग हो रहा है वो ग्रोथ होगा। ऐसा नहीं है कि जो बाल का जड़ खत्म हो गया है वो नहीं आएगा, वो तो नहीं आएगा, वो क्लियर है। लेकिन जो बाल अगर उग रहे हैं फिर वो डेथ हो जा रहा है, कवर जा रहे हैं, बाल कमजोर हो रहे हैं, बाल के जड़ें कमजोर हो रही है, उसको सब मजबूत करते हैं, ठीक है। तो आज से आप नींबू और प्याज का रस लगाना शुरू कर दीजिए और अपने Digestive System पर भी ध्यान दिया करिए, क्योंकि आप अच्छे से जो भी चीज़ खाते हैं ना उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिए। जैसे आप ध्यान देंगे तो आपका Digestive System अच्छा होगा, आपका खाना अच्छे से पचेगा और जो भी चीज़ें खा रहे हैं उसको एनर्जीबल चीज़ें खाइए। इसमें जो सबसे बड़ा रोल होता है Digestive System का होता है। जब से हमारा Digestive System अच्छा नहीं रहेगा, हम लोग कोई भी खाना खाएंगे, कुछ भी खाएंगे, कितने प्रोटीन चीज़ खाएंगे ना, वो सही से लगेगा ही नहीं। तो यदि आप पानी कम पीते हैं तो आपका भोजन अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा। जब हमारा भोजन अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा तो एक गैस बनेगा, अनपच बनेगा, पेट में बहुत समस्याएं क्रिएट होगी। कुल मिला जुला करके बस आप इतना जान लीजिए, यदि आपका Digestive System अच्छा है, आप भोजन को अच्छे से पचा रहे हैं, आपको गैस की समस्या नहीं है, आप बहुत ज़्यादा पानी पी रहे हैं, सुबह का एक्सरसाइज कर रहे हैं, न्यूट्रिशन फूड्स खा रहे हैं, या जो भी खाना खा रहे हैं घर में, जो भी आप घर में उपलब्ध है वो सब खा रहे हैं, जिम उम कर रहे हैं, चाहे अपना घर पर कर रहे हैं एक्सरसाइज वगैरह, मॉर्निंग में टाइम से उठ रहे हैं, टाइम से सुबह में जग जा रहे हैं, तो आपको कभी बाल झड़ने की समस्या हो ही नहीं सकती। यदि आपका Digestive System बहुत ज़्यादा खराब है, बहुत ज़्यादा वीक है और आप उसको सही करना चाहते हैं, कैसे सही होगा, हम उसके ऊपर एक वीडियो बना चुके हैं, उस वीडियो का लिंक हम नीचे दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, या इस वीडियो के एंड में भी आपको मिल जाएगा। तो आप जाकर उस वीडियो को देखिए कि हम अपने Digestive System को कैसे सही कर सकते हैं। I hope आप लोगों को इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला होगा। यदि ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के यहाँ जरूर शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद।